मुंबई से सटे नाला सुपारा में इस तीन मंजिला मकान में एटियस ने छापा मारा तो आसपास के लोगों में हड़कंप मच गया करनाटक की लेखिका और पत्रकार गौरी लंकेश की हत्या के बाद से ही एटियस की नजर यहां रहने वाले वेभाव राउत पर थी वेभाव राउत हिंदु जन्जागरन समिती से जुड़ा है एटियस के सेक्शन पर आसपास के लोग हैरान है इस बीच सनातन संस्था ने साफ किया कि वैभाव राउत उनका साधक नहीं है लेकिन संस्था ने वैभाव को निर्दोश बताया वेभाव राउत को भी उसी प्रकार से बली का बखरा बनाया गया होगा चालिस साल के वैभाव राउत के अलावा यूए पीए के तहट 25 साल के शरत कालासकर को भी नाला सुपारा से और 49 साल के सुधावना गोर्ण लिकर को पुड़े से गिरफतार किया गया इन सबी को कोट में पेश किया गया जहां अभियोजन पक्ष ने दावा किया कि ATS को खुफिया जानकारी मिली है वो ये कि ये लोग मुंबई, पुड़े, नाला सुपारा, सतारा और सोलापुर में किसी बड़ी आतंकी गतिवीदी को अंजाम देने वाले थे इनके पास से भारी मात्रा में बम बनाने का सावान भी मिला है राउत के अलावा दोनों आरोपियों ने ATS की तरफ से प्रताणना दिये जाने की शिकायत की जिसके बाद आरोपियों को कोट ने मेडिकल चेक अप के लिए भेज दिया हमें रिमांड का रिपोर्ट देने से इंकार कर दिया और एक जजमेंट ऐसे बता दिया कि नहीं वो जजमेंट हाई कोट ने जब हाई कोट ने ये कहा था उसमें कि रिमांड अगर नहीं भी मिला सबी आरोपियों को 18 अगस्त कुलिस कस्टडी में भेज दिया गया है